Hello guys, welcome back to my channel. ये video class third, fourth, fifth, six, seventh, eight class तक के बच्चों के लिए है, जिसमें मैं आज आप लोगों को इंग्लिश में story writing लिखना सिखाऊंगी। इसके साथ ही यहाँ मैंने वो एग्जाम्पल लिया है जो आप लोगों के एग्जाम में रिपीट होता है, रिपीटेड क्वेश्चन। तो सभी बच्चे से बहुत ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। आप लोगों को एग्जाम में आउटलाइंस दे दी जाएंगी, जैसे यहाँ दे रखी है। तो आप लोग इन हिंट्स को लेते हुए स्टोरी को कंप्लीट करेंगे। एग्जाम में भी आप लोग इस रूल को फॉलो करेंगे। The shepherd boy and the wolf. Shepherd boy कौन होता है बच्चों? चरवाहा। The wolf, wolf क्या होता है? भेड़िया। आउटलाइंस आप लोगों को एग्जाम में गिवन होंगी, सभी बच्चे इसे बहुत ध्यान से समझेंगे। A shepherd boy dash graze his sheep. यहाँ बोला गया है एक चरवाहा लड़का डैश दे रखा है, स्टोरी आप कंप्लीट करेंगे। अपने भेड़िए को चराता था। Dash cries out wolf for fun. वो अपने भेड़िए को भगाता है और ऐसा करने में उसे फन मिलता है। Dash the villagers comes dash. Again आप स्टोरी को कंप्लीट करेंगे। गांव वाले रोते हैं। बॉय लाफ, लड़का हंसता है। डैश अगेन स्टोरी कंप्लीट होगी। वुल्फ रियली कम्स, भेड़िया सच में उसे dash kill him and his sheep. क्या बोला गया है कि वुल्फ उसे सच में मार देता है, उसको और उसकी शिप को। तो यहाँ आप लोगों को बच्चों हिंट दे रखी है। अब स्टोरी को पढ़ना शुरू करते हैं। Once there lived shepherd boy. यहाँ बोला गया है एक शेफर्ड बॉय रहता था, मीन्स कि एक चरवाहा लड़का। He look after the sheep of the villagers. वो यहाँ बोला गया है कि वो अपने विलेज में, विलेज मतलब गांव, वो गांव के भेड़ों की देखभाल करता था। He drove them to the hill side. एक बार वो उन्हें पहाड़ी, पहाड़ी वाले एरिया पर लेकर के गया। He grazed them from morning till evening. वे उन्हें सुबह से शाम तक चराता था। फुल स्टॉप डालते हुए आगे स्टोरी को कंटिन्यू करेंगे। One day he wanted to make fun of the villagers. यहाँ बोला गया है कि एक दिन उसने गांव वालों के साथ मजाक किया। He cried out wolf wolf. वे चिल्लाया भेड़िया भेड़िया। The villagers hear his cries. जो गांव वाले थे उन्होंने उसकी रोने की आवाज़ें सुनी। They rush to the place. गांव वाले दौड़ करके वहां पहुंचे। The boy said, लड़के ने कहा, here is no wolf, यहाँ भेड़िया नहीं है। It was only a joke. ये केवल एक मजाक था। The villagers were angry. जो गांव वाले थे वो उस लड़के की बात पे बहुत गुस्सा हुए। They went back. अब यहाँ पे बोला गया है वे वापस चले गए। तो यहाँ से स्टोरी कंप्लीट होती है बच्चों।
सॉरी अभी स्टोरी कंप्लीट नहीं हुई है। आगे आप लोग फुल स्टॉप डालते हुए स्टोरी को लिखना कंटिन्यू करेंगे। One day a wolf really came there. क्या हुआ कि एक दिन सच में भेड़िया वहाँ आ गया। The boy began to cry for help. लड़का मदद के लिए चिल्लाता रहा। Nobody came to his help. लेकिन कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया। The wolf killed the boy and his sheep. यहाँ बोला गया है कि कि भेड़िए ने उसको और उसकी भेड़ों को मार डाला। इसके बाद आप लोगों को मोरल भी लिखना था, जैसे यहाँ दे रखा है once a liar always a liar, काठ की हंडिया बार बार नहीं चढ़ती। तो यहाँ से हमारी स्टोरी होती है बच्चों कंप्लीट।